Hello everyone, welcome to the abhipedia। आज के इस लेक्चर में हम ग्रामर को बहुत ही डिटेल में हम करने वाले हैं, मतलब आप बिल्कुल बेसिक से करने वाले हैं। तो अगर किसी का भी अगर बेस बहुत वीक है या किसी को लगता है कि अभी उसको स्टार्टिंग से करने की ज़रूरत है तो ये वीडियो उसके लिए भी है। इसके अलावा आपको किसी लेक्चर में कोई दिक्कत नहीं होगी। प्रीवियस वीडियो में जैसे हमने डिस्कस किया था, हमने सिलेबस को डिस्कस किया था, ठीक है, तो उसमें हमने बोला था कि आपको आपके जो बेसिक्स है वो आपके स्ट्रॉन्ग होने चाहिए। तो अब बेसिक्स के लिए आपको क्या करना है, सबसे पहले आपको अपना सिलेबस निकालना है, सिलेबस को देखना है, उसमें कौन से कौन से टॉपिक्स है वो सब आपने पढ़ने हैं, ठीक है। अब आपने स्टार्टिंग से करना है, ठीक है, स्टार्टिंग से मतलब बिल्कुल शुरुआत से करना है। तो सबसे पहले जैसे मैंने यहाँ पे आज टॉपिक जो लिया हुआ है that is noun. अब नाउन हमें ऐसे लगता है बचपन से हम नाउन्स पढ़ते आ रहे हैं ना, बट ट्रस्ट मी नाउन्स में इतनी सारी चीजें हैं, इतनी सारी चीजें हैं जो सीखने वाली है, जो समझने वाली है, जो पढ़ने वाली है, ठीक है। तो मतलब नाउन्स क्या है, एक तरह से ऐसे मान के चलो कि जैसे हम कोई बिल्डिंग बनाते हैं ना, तो बिल्डिंग बनाने से पहले हम सबसे ज्यादा एम्फेसाइज किस पे करते हैं, उसकी फाउंडेशन पे, दैट इज नींव। तो जब अगर किसी बिल्डिंग की नींव बहुत स्ट्रांग होगी, फाउंडेशन बहुत स्ट्रांग होगी, तो अच्छी बात है ना, वो बिल्डिंग भी फिर क्या होगी, स्ट्रांग होगी। तो ऐसे ही आपकी ग्रामर के लिए जो फाउंडेशन है that is nouns, that is pronouns. तो अगर आपको नाउन बहुत अच्छे से आते हैं तो आप बाकी चीज़ें भी रिलेट कर सकते हो। जब आपको ये ही नहीं पता होगा कि हमारे आसपास ये जितनी चीज़ें हैं उसको फर्नीचर बोलेंगे कि फर्नीचर्स बोलेंगे, वो एब्स्ट्रैक्ट नाउन है कि वो काउंटेबल नाउन है, तो आप वर्ब लगा भी नहीं पाओगे, है ना। तो वर्ब्स भी आप उसी हिसाब से यूज कर सकते हो। तो मतलब कहने का मतलब ये बहुत सारी ऐसी चीज़ें हैं जो इससे रिलेटेड है। तो सबसे पहले हम स्टार्ट करते हैं, और एटलीस्ट आपको इतना कॉन्फिडेंस आ जाए आज मेरी वीडियो देखने के बाद कि अगर कोई आपसे पूछे कि नाउन्स क्या होते हैं, कितने होते हैं, तो आप बहुत ही कॉन्फिडेंटली बता सको, ठीक है जी। तो सबसे पहले क्वेश्चन आता है कि नाउन होता क्या है, तो सिंपली आप बता सकते हो नेम, प्लेस, थिंग, है ना। बट आपको इसकी डेफिनेशन क्या याद रखनी है, एवरीथिंग इज कॉल्ड नाउन, सब कुछ नाउन है। मतलब दुनिया में ऐसी कोई चीज ही नहीं है जो नाउन नहीं है, ठीक है। तो सिंपली अगर कोई पूछता है नाउन क्या है, तो you can say everything is called noun, क्योंकि दुनिया में हर चीज को हम किसी ना किसी नाम से जानते हैं और वो क्या है, वो नाउन है। क्लियर। उसके बाद क्वेश्चन आता है कितने तरह के नाउन्स होते हैं, how many kinds of noun are there, ठीक है। तो कितने तरह के नाउन्स होते हैं, पांच तरह के होते हैं, और आज इस वीडियो के बाद आपको पांचों नाउन्स फिंगर टिप्स पे होने चाहिए, ठीक है जी। ये सोच के चलो सिर्फ ये सोच के चलो कि इससे हमारी नॉलेज भी एनहांस होगी। सिर्फ हम एग्जाम के लिए नहीं पढ़ रहे, हमें वैसे भी पता होना चाहिए क्योंकि बड़ा ही बेसिक टॉपिक है। यस, तो कितने तरह के नाउन्स होते हैं? पांच तरह के नाउन्स होते हैं, पांचों आपको फिंगर टिप्स पे होने चाहिए। Number first is proper noun. अब प्रॉपर नाउन को कैसे याद करेंगे? हर वो चीज जिसका कोई नाम है और हमें नाम पता है, ठीक है, वो प्रॉपर नाउन है। जैसे कि आपका मान लो नाम है, किसी का नाम राम है, किसी का मोटू है, किसी का पतलू है, ठीक है, ये मान लो हमने किसी का नाम रखा हुआ है, ठीक है, हम एडजेक्टिव वाली सेंस में नहीं बोल रहे, ये नाम वाले बोल रही हूँ। तो ये सब क्या हो गया? प्रॉपर नाउन हो गया। उसके बाद आते हैं कॉमन नाउन पे। खुद से रिलेट करना, मेरा जो नाम है दैट इज प्रॉपर नाउन। उसके बाद इस तरह से याद रखना, मैं क्या हूँ, I am a girl, I am a boy, I am a student, I am a teacher, I am an officer, I am a daughter, I am a son. जो भी मैं हूँ वो सब क्या है? कॉमन नाउन है, ठीक है। तो कॉमन नाउन में राम क्या है? Ram is a boy. Motu भी क्या है? बॉय है, बट मान लो कोई स्टूडेंट है, ठीक है। अच्छा, मान लो मैंने बोला I live in Chandigarh, Chandigarh क्या हो जाएगा? प्रॉपर नाउन हो जाएगा, ठीक है जी। अब चंडीगढ़ को कॉमन नाम क्या है? City. I live in a city. अब भाई कौन सी सिटी में रहते हो? चंडीगढ़। तो चंडीगढ़ क्या हो गया? प्रॉपर नाउन हो गया। अब मैं हूं आपके लिए, क्या आपको मेरा नाम पता है? मान लो आपको मेरा नाम नहीं पता, तो मैं आपके लिए क्या हूँ? टीचर हूँ। तो आपने एक कॉमन नाम दे दिया टीचर, तो टीचर क्या हो गया? कॉमन नाउन हो गया, ठीक है। सन हो गया, डॉटर हो गया, ये सब। उसके बाद क्या है? कलेक्टिव नाउन। अब कलेक्टिव नाउन में क्या आ जाएगा? हम सोसाइटी में रहते हैं ना चार लोगों के बीच, तो सोसाइटी क्या है? कलेक्टिव नाउन है। सोसाइटी हो गया। अच्छा, फैमिली में रहते हैं, फैमिली हो गया, ठीक है जी। क्लास में हो आप लोग, क्लास हो गया, टीम हो गया, गैंग हो गया, <clears throat> मॉब, क्राउड, ये सब क्या है? ये सब कलेक्टिव नाउन्स है, ठीक है जी। उसके बाद है मटीरियल, बट हम पहले एब्स्ट्रैक्ट नाउन करेंगे, उसके बाद मटीरियल नाउन करेंगे। रीजन क्यों? क्योंकि इससे आप भूलोगे नहीं कभी भी। तो एब्स्ट्रैक्ट नाउन।
सबसे पहले आपका जो नाम है दैट इज प्रॉपर नाउन. उसके बाद आप सन हो किसी के, डॉटर हो, स्टूडेंट हो, टीचर हो, या कोई भी मैंने नाम दे दिया, डॉक्टर है, ये सब क्या हो गया, कॉमन नाउन। फिर ऐसे याद रखना, I live with my family, family में रहते हो, फैमिली क्या है, कलेक्टिव नाउन। किसी भी चीज़ का जो झुंड होगा, it can be person, it can be thing, it can be animal, it can be anything else. किसी भी चीज़ के झुंड को, ग्रुप को हम क्या बोलेंगे, कलेक्टिव नाउन बोलेंगे, ठीक है। अच्छा, तो हमने कलेक्टिव नाउन से सबसे पहले फैमिली को याद करा, क्योंकि जब आपको फैमिली याद आएगी तो आपको बाकी चीज़ें भी याद आ जाएंगी जो कलेक्टिव नाउन का एग्जाम्पल है। उसके बाद ऐसे याद रखना, फैमिली में हम क्यों रहते हैं, भाई फैमिली भी तो हमें निकाल सकती थी ना, बट नहीं, क्यों रहते हैं हम फैमिली में, फैमिली वालों ने हमें क्यों रखा हुआ है, एक इमोशन है ना, मतलब इन्हें लाइट वे बोल रही हूँ, इमोशंस है ना, अटैचमेंट है। कई बार मन किया होगा यार घर को छोड़ के चले जाते हैं, फिर सोचा हो नहीं यार मम्मी ने इतना किया है ना, पापा बहुत प्यार करते हैं, जो भी है, है ना, तो वो क्या है, वो इमोशंस है, अटैचमेंट है, उन चीज़ों को आप टच नहीं कर सकते हो बट उनको फील कर सकते हो, ठीक है। तो एब्स्ट्रैक्ट नाउन क्या होता है, इमोशंस वाला नाउन, ठीक है जी। तो सबसे पहले फैमिली, अब फैमिली से आपको क्या याद आया, एब्स्ट्रैक्ट नाउन, और एब्स्ट्रैक्ट नाउन से आपको क्या याद आई, फीलिंग। फीलिंग क्या है, लव, लॉयल्टी, पेन। अब लॉयल्टी क्या है, उसको ऐसे तो नहीं बोल सकते ना, वो देखो लॉयल्टी जा रही है, लॉयल्टी को फील कर सकते हो, है ना। तो लव हो गया, लॉयल्टी हो गया, पेन हो गया, प्राइड हो गया, हैप्पीनेस हो गया, सैडनेस हो गया, ठीक है जी। तो ये सब क्या है, एब्स्ट्रैक्ट नाउन है। Things which we can feel only, we cannot touch them are called abstract noun. फिर उसके बाद ऐसे याद रखना, रखना कि फीलिंग्स के बाद हम सोचते हैं अब प्रैक्टिकल हुआ जाए लाइफ में, है ना, अब कुछ पैसा कमाया जाए। तो पैसा क्या मतलब, मटीरियल चीज़ें, है ना, we people are running after the materialistic things. तो मटीरियल नाउन में क्या आ जाएगा, गोल्ड, सिल्वर, टी, कॉफी, ठीक है जी। तो ये क्या हो गया, मटीरियल नाउन। वाटर, शुगर, ये सब मटीरियल नाउन में आएगा, ठीक है। इनको हम आगे रूल्स में पढ़ने वाले हैं मटीरियल नाउन को लेके कि इनको आ, किस तरह से यूज किया जाता है, अनकाउंटेबल, काउंटेबल, ये सारी चीजें हम पढ़ने वाले हैं। क्लियर? तो मान लो मैंने बोला स्टारबक्स की कॉफी है ना, कॉफी ऑफ स्टारबक्स, तो स्टारबक्स यहाँ पे क्या हो जाएगा, प्रॉपर नाउन, ठीक है।
So hope this is clear. फिर से एक बार रिवाइज करवा देती हूँ। पांच तरह के नाउन्स होते हैं। सबसे पहले जो आपका नाम है दैट इज प्रॉपर नाउन। उसके बाद आप क्या हो, आप स्टूडेंट हो, गर्ल हो, टीचर हो, बॉय हो या सन, डॉटर, जो भी है दैट इज कॉमन नाउन। फिर नंबर थर्ड पे याद रखना I live with my family, और फैमिली से आपको याद आया कलेक्टिव नाउन, और कलेक्टिव नाउन से आपको याद आया कि फैमिली में हम क्यों रह रहे हैं, क्योंकि फीलिंग्स है, अटैचमेंट है, लव है, इमोशंस है, तो इनको क्या बोलेंगे, एब्स्ट्रैक्ट नाउन। और उसके बाद याद रखना फैमिली से बाहर क्यों जा रहे हो, आपको जॉब करनी है, आप कोई कोचिंग लेने आया हुआ है, कोई कहीं और, अ, वर्क कर रहा है, तो that is the reason, sorry material noun, है ना। तो मटीरियल नाउन में मटेरियलिस्टिक चीजें आ जाएगी, इस तरह से याद कर सकते हो, ठीक है। ये मैंने एक तरीका बताया आपको याद करने का। तो लास्ट में क्या हो गया, material noun. Clear? Now let's move ahead. अब ये है कुछ रूल्स है। Certain nouns exist in plural forms only, thus a can not be removed from such nouns to make them singular, they take plural verb with them. जैसे कि कहने का मतलब क्या हुआ कि कुछ नाउन्स ऐसे होते हैं ये बाय डिफॉल्ट ही प्लूरल होते हैं, क्योंकि ये नाउन्स हमेशा पेयर में आते हैं। अब ये कितने नाउन्स हैं आपको सारे याद होने चाहिए, ठीक है। अगर मैं चाहती तो यहाँ पे मान लो मैंने सिर्फ एटसेट्रा लिख दिया, अब एटसेट्रा में तो बहुत कुछ आता है ना, तो आपको सारे नाउन्स पता होने चाहिए। तो जैसे कि सीजर्स हो गया, टोंग्स हो गया, प्लायर्स हो गया, ठीक है। प्लायर्स वो होता है जो पकड़ने का होता है, टोंग्स चिमटे को बोलते हैं, सीजर्स आपको पता ही है, ठीक है। पाइंसर्स हो गया, बेलोज हो गया, ट्राउजर्स हो गया, pants, pyjama, shorts, spectacles, goggles, binoculars, sunglasses, gloves, fangs, arms, Amanda, archives, arrears, auspices, congratulations, embarrass, fireworks, lokings, outskirts, और उसके बाद पर्टिकुलर, प्रोसीड्स, ठीक है जी, और regards, riches, remains, saving, shamble, surroundings, tidings, troops, tactics, thanks, valuables, wages, belongings और ब्रेसेस एटसेट्रा। इसके अलावा आर्म्स भी होता है, एक और मुझे याद आया आर्म्स, ठीक है, ऑर्डर्स, ये भी आप लिख सकते हो, ये भी प्लूरल में ही होते हैं। तो इनके एंड में हमेशा एस भी लगा रहेगा और इनके साथ वर्ब भी प्लूरल यूज होती है, ठीक है। तो वेयर आर, अच्छा आपको अगर बोलना है मेरी पैंट किधर है तो आप क्या बोलोगे, वेयर आर माई पैंट्स बोलोगे, ना कि वेयर इज माई पैंट बोलोगे, ठीक है। तो वेयर आर माई पैंट्स होगा, वेयर आर माई ट्राउजर्स होगा, वेयर आर द टोंग्स होगा। The proceeds were deposited in the bank, तो प्रोसीड्स वर होगा। All his assets were seized.
Alms were given to the beggars. Alms क्या होता है, जिसको हम बोलते हैं ना खैरात में मिला है उसको, तो भीख मिली है, उसको आर्म्स बोलते हैं। ऐसा ही एक और वर्ड है वेजेस, ये भी हमेशा वेजेस ही रहेगा, वेज नहीं होता है, ठीक है जी। जैसे कि आर्म नहीं होता है कभी भी, वेजेस होता है, वेज नहीं होता है। क्लियर? अच्छा, लिखा हुआ है वेजेस लेबर रिजल्ट, ठीक है। तो wages are paid in cash, wages of hard work is sweet. हाँ जी, चलो इसका मैं एक और एग्जांपल दे रही हूँ। एक बार क्वेश्चन आया था एग्जाम में, क्वेश्चन था a pair of shoes of shoes have been have been bought, ये वाला क्वेश्चन था। अब अभी हमने रूल पढ़ा है कि ये कुछ ऐसे नाउन्स हैं जो हमेशा प्लूरल यूज होंगे, इनके साथ प्लूरल ही वर्ब्स यूज होगी, ठीक है। और जैसे पेंट्स होता है, शूज होता है, सॉक्स होता है, स्पेक्टिकल्स होता है, बाइनोक्यूलर्स होता है, जीन्स होता है, ट्राउजर्स होता है, आर्म्स होता है, थिंग्स होता है, ऑर्डर्स होता है, ये सारे प्लूरल्स में ही होते हैं, ठीक है, ये सारे प्लूरल ही होते हैं। तो अ पेयर ऑफ शूज करके क्वेश्चन आया था, तो कई स्टूडेंट्स ने ये क्वेश्चन गलत किया था क्योंकि उन्होंने देखा शूज और ये सोच के उन्होंने सोचा कि प्लूरल वर्ब ही आएगी, बट नहीं, यहाँ पे हमारा सब्जेक्ट क्या है, अ पेयर ऑफ शूज। तो यहाँ पे हमारा सब्जेक्ट अब अ पेयर है, शूज नहीं है, तो हैव बीन की जगह पे क्या आएगा, हैज बीन, ठीक है जी। बट अगर क्वेश्चन होता शूज, अगर क्वेश्चन होता shoes has been bought by me, फिर एरर क्या हो जाता, फिर हैज नहीं आता, फिर हैव आता, क्योंकि अब हमारा सब्जेक्ट शूज है, दैट इज प्लूरल। क्लियर हुआ? तो अगर यहाँ पे अगर अ पेयर ऑफ लिखा है फिर तो हम सिंगुलर वर्ब लग, यूज करेंगे, अगर टू पेयर ऑफ लिखा है, थ्री पेयर ऑफ लिखा है तो हम प्लूरल वर्ब यूज करेंगे। अपार्ट फ्रॉम दिस अगर डायरेक्ट कोई इनमें से कोई भी प्लूरल वर्ड यूज हुआ है तो भी हम प्लूरल वर्ब ही यूज करेंगे।
बहुत इंपॉर्टेंट है, बहुत सारी चीज़ें हैं इसमें सीखने वाली, तो एक बार इनको पढ़ लेना, इनसे गो थ्रू हो जाना, ठीक है। कई लोग इसको आर्चीव बोलते हैं, this is called archives. Archives क्या होता है, जो हमारी हिस्टोरिकल फाइल्स होती है, ठीक है, आर कॉल्ड आर्काइव्स, ठीक है। आर्काइव्स शुड शुड बी प्रिजर्व्ड, ठीक है, इस तरह से। चलो एक और ऑर्डर वाला हो गया और ऑर्डर्स हो गया है। हाँ जी, रूल नंबर जो सेकंड है, it is about news, innings, politics, summons, physics, economics, ethics, mathematics, mumps, measles, rickets, या shingles, billiards, athletics, linguistics are certain nouns that are plural in form but singular in meaning, they take singular verb. अब ये क्या बोल रहा है, पहले वाले रूल में तो हमने पढ़ा कि जी कुछ नाउन ऐसे होते हैं जिनके एंड में एस लगा होता है बट वो हमेशा प्लूरल ही होता है। अब ये क्या बोल रहा है कि थोड़े से बहरूपी है, है ना, ये देखने में तो प्लूरल लगेंगे बट ये होते सिंगुलर है। बट इनमें भी कुछ एक्सेप्शंस है जो मैं बताऊंगी आपको, हर एक वर्ड को मैं डिस्कस करूंगी। वो एक्सेप्शंस क्या है जो एग्जाम में कई बार दिमाग खराब करती है, ठीक है। तो जैसे एथिक्स हो गया, मैथमेटिक्स हो गया, ये हमें पता है, हम बचपन से पढ़ रहे हैं कि हमसे कोई पूछे कि तुम्हारा फेवरेट सब्जेक्ट क्या है तो पॉलिटिक्स या मैथमेटिक्स बोलोगे आप, मैथमेटिक नहीं बोलते हो। और आपको पता है कि पॉलिटिक्स हो गया, मैथमेटिक्स हो गया, ये सब्जेक्ट है और ये हमेशा सिंगुलर ही यूज होते हैं, एस लगा हुआ है बट ये सिंगुलर ही यूज होते हैं। तो यहाँ तक तो ठीक है, एथिक्स हो गया, मैथमेटिक्स हो गया, अच्छा न्यूज़ हो गया, न्यूज़ हमेशा सिंगुलर होता है, इनिंग्स होता है, ठीक है, इस पे इसके ऊपर आएंगे, पॉलिटिक्स हो गया, समन्स हो गया, ये इम्पोर्टेंट है, क्वेश्चंस बताऊंगी किस तरह से आ सकते हैं इसमें, फिजिक्स हो गया, इकोनॉमिक्स हो गया, एथिक्स, मैथमेटिक्स, मम्प्स, मीजल्स, ये डिजीज़ है, बीमारियां हैं, तो इनके एंड में एस लगा हुआ है, ठीक है, बट ये है सिंगुलर ही। ये भी बीमारी है, रिकेटस, शिंगल्स, बिलियार्ड्स। अच्छा बिलियार्ड्स क्या है, ये एक गेम है, ठीक है, जो काइंड ऑफ स्नूकर की तरह होता है। एथलेटिक्स हो गया, ठीक है, लिंग्विस्टिक्स हो गया, are certain nouns that are plural in form but singular in meanings, ठीक है। तो no news is good news, correct है sentence. Politics is a dirty game, यहाँ पे भी ठीक है क्योंकि यहाँ पे politics as a subject use हुआ है। Economics is an interesting subject, ये भी करेक्ट है, एज ए सब्जेक्ट यूज हुआ है। एथिक्स डिमांड्स ऑनेस्टी, तो एथिक्स की बात हुई है, आपके मॉरल्स की बात हुई है, तो यहाँ पे भी ठीक है। बट फिर इसमें क्वेश्चन किस तरह से आते हैं, अच्छा ये स्लाइड यहीं पे ख़त्म हो गई थी, मैं यहाँ पे क्वेश्चन ऐड ऑन करना चाहूँगी। देखो ये सबसे ज़्यादा इम्पोर्टेंट है, शायद ही आपको।
कहीं और मिले। इनिंग्स जो है ये सिंगुलर भी होता है और प्लूरल भी होता है। This is the most important part जो आपको याद रखना है। फॉर एग्जाम्पल अगर मैंने लिखा एन, मतलब एग्जाम में किस तरह से आता है, an inning was played by, played by both the teams, both the teams, ये क्वेश्चन आ गया। अब आपको याद रखना है कि इनिंग्स ही होता है, सिंगुलर में भी इनिंग्स रहेगा, प्लूरल में भी इनिंग्स ही रहेगा। ये प्लूरल में भी होता है, इनका प्लूरल नहीं बना सकते हैं, ठीक है, इनका नहीं बना सकते हैं, लेकिन मैंने बोला ये कुछ एक्सेप्शंस है जो आपको अलग से नोट डाउन कर लेनी है, ठीक है, अदरवाइज तो नाउन्स खत्म हो गए हैं ये वाला रूल, बट नहीं, an inning was played by both the teams, अगर सेंटेंस इस तरह से आता है तो आपको पता है एरर क्या है, इनिंग्स होगा, सिंगुलर में भी इनिंग्स ही रहेगा, ठीक है जी। अब अगर क्वेश्चन आया टू तो प्लूरल है ना, two innings was played, was played by both the teams, ठीक है जी। अब मान लो यहाँ पे मैंने नाउन का एरर नहीं दिया आपकी नॉलेज चेक करने के लिए, यहाँ पे मैंने वर्ब का एरर दे दिया, बट वो भी आप तभी कर पाओगे जब आपको नाउन्स का पता होगा, ठीक है। तो टू इनिंग्स तो ठीक है, हमें पता है इनिंग्स होता है, इनिंग नहीं होता है, बट यहाँ पे वॉज की जगह पे क्या आएगा, वर आएगा। मतलब दो तरह से क्वेश्चंस आ सकते हैं। ऐसे ही बात करते हैं समन्स की। देखो समन्स सिंगुलर में भी समन्स होता है, प्लूरल में भी समन्स होता है। किस तरह से, मान लो मैंने लिखा, अब इसमें ना दिक्कत क्या होती है, समन्स हमें लगता है कि अच्छा समन सिंगुलर हो जाएगा, समन्स क्या पता प्लूरल हो, बट समन्स सिंगुलर होता है और इसका भी प्लूरल होता है, दैट इज समन्सेस, ठीक है। तो समन्स का भी प्लूरल होता है, दैट इज समन्सेस। जब हमें एक एक चीज नाउन में पता होगी फिर दिक्कत नहीं होगी। तो a summon was sent by the court, मान लो मैंने ये सेंटेंस लिखा, ठीक है। तो अब आपको पता है इसमें एरर क्या होगा, असमन नहीं आएगा, क्योंकि आपको तो पता है कि क्या होता है, समन्स होता है। क्लियर हुआ? बट अगर क्वेश्चन आया, ये भी तो कंफ्यूज कर सकता है ना, मान लो क्वेश्चन आया टू समन्स were sent by the court. ठीक है जी, two summons, two summons were sent by the court. अब इसमें क्या एरर है? अब इसमें आपको पता होना चाहिए कि वर तो ठीक है, आगे टू भी लिखा हुआ है, बट यहाँ पे समन्स नहीं होगा। समन का भी प्लूरल होता है, दैट इज समन्सेस, तो यहाँ पे टू समन्सेस आएगा। इज दैट क्लियर? तो समन्स सिंगुलर होता है, बिल्कुल ठीक है, लेकिन इसका भी प्लूरल होता है, दैट इज समन्सेस। इसके अलावा हमने इनिंग्स वाला किया था, इनिंग्स ही होता है, वो सिंगुलर में भी इनिंग्स रहेगा, प्लूरल में भी इनिंग्स रहेगा। Let's move ahead. Next है कैटल हो गया, कैवलरी हो गया, इन्फेंट्री हो गया, पोल्ट्री हो गया, पेजेंट्री हो गया, चिल्ड्रन हो गया, जेंट्री हो गया, police and people are certain nouns that are singular in form but plural in meaning, they take plural verbs. ठीक है, मतलब ये वाले वो नाउन हैं जो हमेशा प्लूरल फॉर्म में ही यूज होंगे, इनके साथ हमेशा वर्ब भी प्लूरल ही यूज होगी। ठीक है, दीज आर कलेक्टिव नाउन्स, ये सब क्या है, कलेक्टिव नाउन्स है, ये सारे कलेक्टिव नाउन्स है। ठीक है जी, तो पोल्ट्री इज नहीं होगा, पोल्ट्री आर होगा। पेजेंट्री, पेजेंट्री क्या होता है, group of farmers, group of farmers. ठीक है, जेंट्री क्या होता है, जेंट्री एक और वर्ड होता है क्लर्जी। ठीक है, तो जेंट्री क्या होता है, हम बोलते हैं ना जेंट्री क्लास है। अभी अंबानी के बेटे की शादी थी ना, तो उसमें सारी कौन थे, हम लोगों को तो नहीं बुलाया था ना, उसमें जेंट्री क्लास थी। ठीक है, तो मतलब जो एलीट लोग होते हैं, जो रिच पीपल होते हैं, पावरफुल लोग होते हैं, एलीट क्लास को हम क्या बोलते हैं, जेंट्री क्लास, एलीट क्लास। ठीक है, ओके। क्लर्जी क्या होता है, देखो क्लर्जी वैसे तो प्री ग्रुप ऑफ प्रीस्ट को बोलते हैं, group of priest are called clergy. अब ये जो ग्रुप ऑफ प्रीस्ट आर कॉल्ड क्लर्जी, अब हमारे इंडिया में तो प्रीस्ट क्या होता है, जो ब्राह्मण्स वगैरह होते हैं उनको प्रीस्ट बोला जाता है ना, बट ये वर्ड एक्चुअली आई गेस ये लैटिन से लिया गया है, uh, पता नहीं लैटिन से या फ्रेंच से लिया गया है। आपने वो पढ़ा होगा ना रशियन रेवोल्यूशन, फ्रेंच रेवोल्यूशन, तो उसमें आपने पढ़ा होगा कि पहले के टाइम पे जो पावर होती थी वो चर्च के हाथ में होती थी। ठीक है, तो उसमें जो क्लर्जी होते थे, क्लर्जी क्या होते हैं, जो चर्च में होते हैं ना, शायद उनको पादरी भी बोला जाता है हिंदी में, तो उस क्लास को क्लर्जी क्लास बोलते हैं। तो ये वर्ड उनके लिए बना था। ठीक है, तो क्लर्जी क्या हो गया, ग्रुप ऑफ प्रीस्ट हो गया, पीपल हो गया, ये भी कलेक्टिव नाउन है। इसके अलावा ये कुछ गिने चुने से है, ठीक है, यहाँ पे एटसेट्रा भी लगाने की जरूरत नहीं है, मैं सारे लिखवा देती हूँ, उसके बाहर कुछ नहीं बचेगा। और जैसे कि रिच हो गया, पुअर हो गया, तो रिच पुअर क्या है, ये कलेक्टिव नाउन है, तो इनके साथ ना तो कभी एस लगेगा, रिचेस नहीं होगा, रिचेस वर्ड होता है वो डिफरेंट मीनिंग में यूज होगा, ना ही पुअर्स होगा, ठीक है। जैसे मैंने बोला the rich should help the poor, ठीक है, मतलब अमीरों को गरीबों की हेल्प करनी चाहिए। तो द रिच अगर मैंने बोला तो इट मीन्स मैं रिप्रेजेंट कर रही हूँ सारे रिच को, ठीक है, सारे अमीरों को। तो ये हमेशा प्लूरल फॉर्म में ही रहेंगे, ऐसे इनके साथ यूज नहीं होता है, रिचेस नहीं होगा, पेजेंट्रीज नहीं होता है, जैसे चिल्ड्रंस नहीं होता है, पोल्ट्रीज नहीं होगा। क्लियर हुआ? तो ये आप अलग से याद कर लेना। For example cattle are grazing in the farm हो जाएगा, ये नाउन्स नहीं होगा, ठीक है। तो कैटल आर ग्रेजिंग कई बार आता है ग्रुप ऑफ कैटल्स, ठीक है, इस तरह से आ जाता है ग्रुप ऑफ कैटल्स, लेकिन आपको तो पता है कि कैटल्स नहीं होता है, कैटल ही होता है। तो cattle are grazing in the farm, correct है sentence. Our infantry have marched forward, ठीक है, इन्फेंट्री क्या होता है, इन्फेंट्री जो सेना होती है। Police have arrested the thieves, ये भी करेक्ट है। पुलिस से रिलेटेड हम नेक्स्ट जो वीडियो होगी, नेक्स्ट जो लेक्चर होगा, उसमें हम डिस्कस करने वाले हैं कि पुलिस से रिलेटेड किस तरह के क्वेश्चंस आते हैं। तो अभी इसका जो नेक्स्ट जो पार्ट होगा उसमें अभी बहुत सारे नाउन्स रहते हैं जो हम डिस्कस करने वाले हैं बहुत ही डिटेल में। Hope you like the video, thank you so much.